नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले त्रैमासिक परीक्षा कक्षा दसवीं के हिंदी के पेपर में आने वाले सभी क्वेश्चनों के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए तो यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन आएगा, ये टोटल आपके पास में जो क्वेश्चन पेपर होगा वो अस्सी नंबर का होगा और तीन घंटे का आपका पेपर होगा। तो बात करते हैं सभी प्रश्नों के बारे में। तो देखिए, पहला क्वेश्चन आ रहा है आपके पास में खंड क, अपठित गद्यांश। तो आपको एक गद्यांश को पढ़ना है। अब आप ये खुद से पढ़ सकते हैं, ये मुझे पढ़ने की जरूरत नहीं है। देखिए, इसका ये क्वेश्चन है। तो देखिए, कुमार को घाव कैसे लग गया, कुमार अन्य देश क्यों गया, कुमार को राजा के महल में कौन सी नौकरी मिली, राजा ने कुमार के अतिरिक्त सम्मान देना क्यों शुरू कर दिया, और आपको यह गद्यांश पढ़कर क्या सीख मिलती है, उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक दीजिए, यानी कि टाइटल लिखना है आपको। तो ये आपका हो गया पहला क्वेश्चन खंड क। इसके बाद बात करते हैं नीचे खंड ख के बारे में। तो देखिए, यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। दूसरा क्वेश्चन बोलते हैं निर्देशानुसार उत्तर दीजिए। मेरे कमरे में एक पुरानी घड़ी है, मिश्र वाक्य के रूप में इसको क्या करना है, आपको रूपांतरित करना है। दूसरा है वह बाजार गया क्योंकि उसे पुस्तकें खरीदनी थी। तीसरा है सुबह हुई और मंदिर की घंटी बजने लगी। चौथा है माताजी ने शीला को एक साड़ी दी। तो ये आपके पास में क्वेश्चन है खंड ख के। इसके बाद में आगे बात करते हैं, इसका चौथा है माताजी ने शीला को एक साड़ी दी। तो इसको आपको रचना की दृष्टि से वाक्य का प्रकार बताना है, ठीक है। इसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर थर्ड, निम्नलिखित वाक्यों में रेखांकित पदों पदों का परिचय दीजिए। तो आपको रेखांकित जो रेखांकित किया गया है, यानी कि जहाँ पे आप लोगों को यहाँ पर जो रेखा डली हुई है ये इस लाइक से, तो आपको इनके बारे में बताना है। देखिए आगे बात करते हैं, इसके बाद में चौथा क्वेश्चन आता है निर्देशानुसार वाच्य परिवर्तन कीजिए। तो देखिए यहाँ पे जो पहला सिपाही ने चोर को क्यों पकड़ा, इसको बताना है आपको कर्मवाच्य में। इसके बाद में दूसरा है लड़कों द्वारा पतंग उड़ाई जा रही है, इसको बताना है आपको कर्तवाच्य में। इसके बाद मैंने खा मैंने खाना खाया कर्मवाच्य बनाना है, वह चलती नहीं भाववाच्य बनाना है। इसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर पांचवा, निम्नलिखित काव्यांशों में प्रयुक्त रस पहचानिए। तो आपको इन दो, जो तीनों क्वेश्चन है इनमें आपको रस पहचान करके बताना है कि कौन सा रस है, ठीक है। तो ये आपके पांच क्वेश्चन हुए। चलिए आगे मैं आपको और भी क्वेश्चन के बारे में बताता हूँ। यहाँ लोग देखिए आपके सामने छठा क्वेश्चन था ये। अब आपके सामने देखिए सातवां क्वेश्चन बोलता है निम्नलिखित प्रश्नों में किन्हीं चार प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आपको तीस से चालीस शब्दों में आंसर इसके करना है, ओके। तो आप फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए आगे मैं आपको इन्हीं का आंसर भी बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक बने रहना, ठीक है। इनके आंसर भी यहीं पर मैं आप लोगों को देने वाला हूँ। तो ये रहा सातवां क्वेश्चन आप लोगों के सामने, ये खेती बाड़ी में जुड़े गृहस्थ वाला। उसके बाद में आपका देखिए यहाँ पे पांचवा है, शहर के मुख्य बाजार में प्रतिमा कैसे लगवाई लगवानी थी और प्रतिमा की क्या विशेषताएं थी, तो ये आपके क्वेश्चन है। इसके बाद आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पर, निम्नलिखित काव्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो आपको नीचे काव्यांश दिया गया है, यानी कि आपको एक काव्य बोध दिया गया, उसको आपको पढ़ना है और नीचे जो पूछा है आप लोगों से क्वेश्चन उनके आपको आंसर देना है, ठीक है। तो चलिए इसके आंसर देख लेते हैं जल्दी से। तो यहाँ पे ये रखा हुआ है आपके सामने काव्यांश, मुख्य गायक की चट्टान जैसे भरी स्वर का साथ देती वह आवाज़ सुंदर कमज़ोर कांपती हुई थी, वह मुख्य गायक का छोटा भाई है या उसका शिष्य, या पैदल चलकर सीखने आने वाला दूर का कोई रिश्तेदार, या मुख्य गायक की गरज में वह अपनी गूंज मिलाता आ, आया है प्राचीन काल से। तो ये आपको इसके आंसर देना है, यहाँ पे नीचे क्वेश्चन आपके सामने दिए गए हैं, आपको उनके आंसर देना है, ठीक है। इसके बाद में बात करते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर नौवें के बारे में कि निम्नलिखित प्रश्नों में किन्हीं चार के उत्तर तीस से चालीस शब्दों में आपको देना है। तो ये आपकी बुक के क्वेश्चन होंगे, आप अपनी बुक से ढूंढ लेंगे और ढूँढने की भी जरूरत नहीं, मैं आपको अभी लास्ट में आंसर भी बता दूंगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दस पे आ जाइए, क्वेश्चन आंसर है वहाँ पे। और क्वेश्चन नंबर ग्यारहवें में बोलता है आपको निबंध लिखना है, ग्लोबल वार्मिंग पर लिखो या मित्रता पर लिखो, आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको किसके ऊपर लिखना है, ठीक है। अब बारहवें क्वेश्चन में आपको बोला है किसी एक विषय पर पत्र लेखन लिखना है कि आपको बीमारी के कारण आप परीक्षा ना दे सकने के लिए या आपको रुपए मंगवाने के लिए पिताजी को पत्र लिखना है, तो आप दोनों में से किसी एक पर भी टॉपिक पर लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरहवा कहता है कि निम्नलिखित विषयों में से बीस पच्चीस से तीस शब्दों में विज्ञापन तैयार करो, यानी कि आपको विज्ञापन तैयार करना है कि ठंड के प्रयोग किए जाने वाले गर्म कपड़ों के बारे में विज्ञापन या चाय पत्ती के विज्ञापन की उनके इंपॉर्टेंस क्या है, वो कैसे काम करते हैं, ठीक है। तो आपके ये क्वेश्चन हैं। इसके बाद में मैं आप लोगों को चलो फटाफट से आंसर बता देता हूँ इनके, तो आप लोग तैयार रहें, फटाफट से स्क्रीनशॉट लेते चलिएगा, ओके। तो ये देखो क्वेश्चन नंबर पहले के आंसर है, फटाफट स्क्रीनशॉट करें आप लोग। ये क्वेश्चन नंबर पहले के आंसर है जो गद्यांश था उधर ऊपर आपका, ठीक है, उनके पूरे आंसर हैं ये। उसके बाद में आगे बात करते हैं हम लोग, इनके नीचे और भी लेता हूँ मैं आंसर दिखाता हूँ आप लोगों को, फटाफट से स्क्रीनशॉट लेते चलें आप लोग। चलो तो ये आपको पाँचों आपके आंसर हो गए। जैसे आपको आपको यहाँ गद्यांश पढ़कर क्या सीख मिलती है यहाँ तक के, उसके अंदर खंड ब के आंसर देखिए, मेरे कमरे में एक पुरानी घड़ी है तो इसका बन जाएगा मेरे कमरे में जो घड़ी है वह पुरानी है, इस टाइप से आपको चेंज करना है, ठीक है। तो ये सारे के सारे यहाँ पर आंसर हैं, फटाफट से आप लोग स्क्रीनशॉट कर लें। ये क्वेश्चन नंबर चौथे के आंसर है यहाँ पर पूरे, फटाफट से स्क्रीनशॉट लेते चले, ठीक है। मैं अभी बोल के अगर आप लोगों को बताऊंगा तो बहुत लंबा हो जाएगा वीडियो। चलो फटाफट से ले लो स्क्रीनशॉट, ये रहे पूरे आंसर्स के स्क्रीनशॉट, ओके। ये यहाँ पर आपकी गोपिका कृष्ण को हरित लकड़ी क्यों कहती है, ये सब आपके आंसर है यहाँ पर पूरे, इनके स्क्रीनशॉट ले ले फटाफट से आप लोग। और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। इसके बाद में मैं आप लोगों को ऐसी वीडियो देता रहूँगा यहाँ पर पूरे। तो ये देखो ग्लोबल वार्मिंग का मैंने आप लोगों को निबंध भी दे दिया। चलिए और एक बात बता दूँ आप लोगों को, आप लोगों को अगर स्क्रीनशॉट लेना है अच्छे से तो आप लोग क्या करें, वीडियो के थ्री डॉट में जाएं और वहाँ पे स्पीड को कम कर देना, तो आपको आसानी से स्क्रीनशॉट लेते हैं और पोस्ट करके भी आप लिखाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके पास में पूरे के पूरे टाइटल वगैरह था जो जो क्वेश्चन था, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो अभी आप लोग, ठीक है, जल्दी से।